Back to my YouTube channel. आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल पर। तो Bihar state power holding company limited की तरफ से वैकेंसीज निकल कर आ रही है, जो कि आप लोग का रिक्वायरमेंट न्यूज़ में हम लोग देखने वाले हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा, वॉच कीजिएगा, सब डाउट आप लोग को क्लियर हो जाएगा किस चीज़ का वैकेंसीज है और जो वैकेंसीज आने वाली है उसके बारे में भी जानकारी लेने वाले हैं। उससे पहले अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लिया कीजिए यार। आप लोग देख लेते हो बहुत सारे स्टूडेंट, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हो। और नीचे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप का लिंक, टेलीग्राम का लिंक, वहाँ पर ज्वाइन हो सकते हो आप लोग, ठीक है। यहाँ पर आने के बाद आप लोग का रिक्वायरमेंट न्यूज़ यहाँ पर आप लोग का लेफ्ट में दिया गया है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। इस पर जैसे क्लिक करो तो यहाँ पर अभी थोड़ा देर पहले आप लोग का आज आठ तारीख है, आप लोग ये भी जानते होंगे, ठीक है। तो आठ तारीख को यहाँ पर लिस्ट जारी किया गया है, सॉरी यहाँ पर वैकेंसीज निकाली गई है, जो आप लोग का यहाँ पर देख सकते हो। शुरुआत में ही यहाँ पर दिया गया, आप लोग साइट अपने से भी खोल के यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। इस पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप लोग का डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, तो वहाँ पर हम लोग इसके बारे में भी चर्चा करने वाले हैं। इसमें किस चीज़ का वैकेंसीज आया है, बाकी और भी वैकेंसीज जो आने वाली है उसका भी आएगा ही, ठीक है। ये आठ नौ दो हज़ार बाईस को यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है वैकेंसी, जो यहाँ पर बताते हैं इसकी पूरा विवरण हम लोग जानेंगे पहले कि बिहार राज्य के अंतर्गत विद्युत वितरण के क्षेत्र में दोनों कंपनियाँ, ठीक है, south Bihar power distribution company limited और north Bihar power distribution company limited द्वारा राज्य के वृहद पैमाने पर विद्युत कारण के पश्चात विद्युत उपभोक्ताओं की संख्या में मतलब वृद्धि हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर भारत सरकार द्वारा वित्त कंपनी फाइनेंशियल के लिए यहाँ पर बताया गया है, जो आप लोग का यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर स्कीम योजना लागू की गई है, ठीक है, जिसके तहत कंपनी के घाटे को कम करने हेतु तो अनिवार्य रूप से प्रत्येक वोल्टेज पर स्तर जो लेवल होता है, एनर्जी कंटेंट एनर्जी ऑडिट करते हुए ऊर्जा हानि इकोनो कमर्शियल नॉन कमर्शियल लॉसेस को कम करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया। यानी आप लोग मोटा मोटी आप लोग ये समझो कि जो आपका यहाँ पर साउथ बिहार और नॉर्थ बिहार है तो वहाँ पर चोरी जो होता है, ठीक है, जो बिजली चोरी होता है, जो मोहल्ला में जो ऐसे ही डाल के आदमी कर लेता है, ठीक है, तो वो उसको कम करने के लिए और जो फाइनेंशियल जो यहाँ पर जो घट रहा है उसको है ना लेवल में लाने के लिए जो लॉसेस हो रहा है पैसा का ये बिजली डिपार्टमेंट में, उसको लॉसेस को कम करने के लिए एक अकाउंटिंग एनर्जी ऑडिट का आप लोग का वैकेंसीज निकाली गई है, ठीक है। उसको रेख देख में पूरा जांच करेगा कहाँ पर कितना चोरी हो रहा है, उसको धर पकड़ के आप जेल में डालेगा, ठीक है, या फाइन लगाएगा जो भी हो। यहाँ पर यहाँ पर बताया गया कि नॉन कमर्शियल लॉसेस को नियंत्रित करने का उद्देश्य कंपनी द्वारा प्रत्येक विद्युत आपूर्ति आचलन स्तर पर स्पेशल टैक्स फोर्स, ठीक ना, जिसको हम लोग शॉर्ट में एसटीएफ का पुनः गठित किया गया है, ठीक है, जिसका नाम क्या रखा गया है यहाँ पर, स्पेशल टैक्स फोर्स नाम रखा गया है, जो एसटीएफ के माध्यम से प्रस्तुत energy accounting and data analysis करेगा। उसके आधार पर नॉन कमर्शियल लॉसेस वाले जो नॉन रीडिंग नहीं हो पाता है जो, ठीक है, समूह का आप लोग का यहाँ पर विवरण करेगा उच्च स्तरीय पर, ठीक है। उसके बाद जो विद्युत चोरी का रोकथाम करेगा, उसके बाद विद्युत अभियान का जो होगा उसको पूरा देख रेख में ये सब किया जाएगा। ये आप लोग का यहाँ पर बताया गया। ये आप लोग का यहाँ पर निकाला गया है जो वैकेंसीज है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये वैकेंसीज कब है, कब इंटरव्यू होने वाला है इसमें। उपरोक्त वर्णित स्थिति में, ठीक है ना, यहाँ पर power power state power holding company limited के निर्देश मंडल की दिनांक सत्रह आठ दो हज़ार बाईस को तिरानवे बैठक में संकलन संख्या तिरानवे छः जीरो दो द्वारा लिए गए निर्णय के अवलोकन अगस्त में लिया गया था। Bihar state power holding company limited में संविदा के आधार पर नियुक्ति हेतु निर्धारित नियम एवं शर्त पर अधीन संविदा आधारित सलाहकार जिसको कहा जाता है, एनर्जी अकाउंटेंट एंड ऑडिट के एक पोस्ट का सर्जित किया गया है। यहाँ पर जो वैकेंसीज निकाली गई है, यहाँ पर आप लोग का यहाँ पर नाइन्टी थ्री बैठक में आप लोग का यहाँ पर निर्णय लिया गया है कि एक एनर्जी अकाउंटेंट ऑडिट को यानी सलाहकार को एक पद नियुक्त किया जाएगा, जो कि वो पूरा विवरण देखेंगे नॉर्थ बिहार और साउथ बिहार का, वहाँ पर चोरी जो भी होता है उसके बारे में वो बताएंगे, ठीक है, ऑडिट करेंगे। पद का नाम आप लोग जान गए, सलाहकार जो एनर्जी अकाउंटेंट ऑडिट रहेगा। कुल पद आप लोग का क्या रहने वाला है इसमें, तो एक पद आप लोग का यहाँ पर निकाली गई है। नियोजन के आधार पर आप लोग का सुविधा आधारित होगा, ठीक है, लेकिन सुविधा आधारित होगा लेकिन पेमेंट बहुत ही अच्छा मिलने वाला है। चयन प्रक्रिया जो होगी वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से होगी। आईटीआई वाले बीटेक वाले स्टूडेंट की भी बात करने वाले हैं हम, ठीक है, तो बने रहिएगा। आपका माध्य यानी आप लोग का जो सैलरी होगी वो यहाँ पर बताया नहीं गया, लेकिन पेमेंट बहुत ही अच्छा होने वाला है। पेमेंट आप लोग का पे स्केल और पेंशन भी यहाँ पर बगल में दिया गया है, लेकिन हो सकता है पेंशन भी दिया जाए। सुविधा के आधार पर है, लेकिन सब चीज़ दिया जाएगा यहाँ पर। अन्य सुविधा भत्ता एवं अवकाश यहाँ पर कंपनी के नियम अनुसार जो होता है वो दिया जाएगा। आवेदन आवेदन की की आवेदन की जो उम्र सीमा जो होती अधिकतम होगी वो बासठ साल होगा, अधिकतम होगा, ठीक है। और संविदा अवधि होगी वो पर तीन वर्ष का होगा। अगर आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, आवश्यकता अनुसार उसको पड़ा तो कार्य कुशलता आवश्यक के आधार पर उस कंपनी नियम अनुसार उसको आगे बढ़ाएगा, ये बात है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये नियोजन क्या योजना जो है केंद्र राज्य के प्रशासनिक सेवा अथवा केंद्र राज्य के उप केंद्र के सेवानिवृत्त पदाधिकारी न्यूनतम पे मैट्रिक्स तेरह अथवा समतुल्य होगा। बहुत अच्छा पेमेंट है, मैट्रिक्स तेरह आप लोग का बहुत अच्छा जाएगा पेमेंट यहाँ पर, ठीक है। तो सलाहकार एनर्जी अकाउंटेंट ऑडिट का प्रस्ताव कार्य यहाँ पर बताया गया, तकनीकी एवं व्यावसायिक हानि, ठीक है, को रोकने एवं उपरोक्त संबंध गतिविधियों की निगरानी तथा इस संबंध में आधारभूत योजना तैयार करने एवं प्रबंधन को अवगत कराना होगा।
तो ये वैकेंसीज निकाल दी गई। इसमें आप लोग का यहाँ पर डेट नहीं दिया गया कब लिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ये सब मेंशन नहीं किया है, बट एक पद निकाला गया है। अब बात करते हैं कि यहाँ पर तो वैकेंसीज तो निकाल दी गई है बिजली विभाग BSPCL की तरफ से, बट आईटीआई वाले स्टूडेंट और बीटेक वाले, डिप्लोमा वाले, ग्रेजुएट वाले के लिए कब तक आ सकता है? देखो भाई, कभी भी आ सकता है, किसी भी मंथ आ सकता है, लेकिन 2022 के अंदर ही वैकेंसीज आएगा। तो आप लोग यार तैयार में लगे रहो। बहुत सारे स्टूडेंट को विश्वास नहीं है तो विश्वास नहीं कीजिए आप लोग, ठीक है। और बहुत लोग आलतू फालतू भी बोलते हैं तो कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो जो सीरियस है स्टूडेंट वो लोग के लिए हम बना रहे हैं वीडियो का, कि बहुत लोग स्टूडेंट बोल रहे थे जब तक कोई नोटिफिकेशन नहीं मिलता तब तक मज़ा भी नहीं आता। आज जो नोटिफिकेशन भी आप लोग आउट किया गया है वैकेंसीज के रिलेटेड ही, यानी काम चल रहा है, इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तैयारी में लग जाइए, किसी भी मंथ आ सकता है, कभी भी वैकेंसीज निकाल के आ सकता है, ठीक है। और 2022 में ही आएगा। तो आप लोग आई होप आप लोग को ये समझ में आता होगा, वैकेंसीज के रिलेटेड ही यहाँ पर निकाली गई है। अपना तैयारी में लगे रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching.